Hello dear friends, welcome to Vocab24, a premier channel. Start करते हैं हम आज का जो हमारा vocab बूस्ट और जो grammar के हमारे एपिसोड्स चल रहे हैं उसकी स्टार्टिंग करते हैं। शानदार आउटस्टैंडिंग क्वेश्चंस हैं, जबरदस्त क्वेश्चंस आपके लिए हम लेकर के आया हूं, मजा आ जाएगा, बहुत कुछ सीख के जाएंगे आप। पहले क्वेश्चन की हम बात करते हैं, एक से तीन जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो है वन वर्ड सब्स्टिट्यूट्स के, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट्स के। और बाद में जो क्वेश्चन आएंगे वो सिनोनिम के हैं, ईडियम्स के हैं, ऐसे एक एक करके हमारे क्वेश्चंस आगे बढ़ते रहेंगे। एक्चुअल में ट्वेंटी ट्वेंटी है, मतलब ट्वेंटी क्वेश्चंस और मैक्सिमम हम ट्वेंटी मिनट्स में इनको मैनेज करते हैं। और ऐसे ही आपको एग्जाम में मैनेज करना है, because you know very well twenty five questions आते हैं आपके और ट्वेंटी फाइव मिनट्स में आपको मैनेज करना है। जी नहीं, ट्वेंटी फाइव भी नहीं बल्कि फिफ्टीन मिनट्स मिलती हैं आपको, तो केवल पंद्रह मिनट में आपको पच्चीस क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। तो you should learn how to manage the time. Start करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है। यस, पहला क्वेश्चन आपका, ए मैन, ए मैन ऐसा व्यक्ति, कैसा व्यक्ति, a man with abnormal habits, जिसकी एबनॉर्मल हैबिट्स होती हैं भाई, बड़ी अटपटी आदतें होती हैं, ऐसे आदमी को क्या बोलते हैं? ऐसे आदमी को बोलते हैं एसेंट्रिक। जी हाँ, ऐसा व्यक्ति बड़ा ही सनकी किस्म का व्यक्ति होता है। जी हाँ, सेप्टिक तो वो होता है जो संशयवादी होता है, जो व्यक्ति संशयवादी होता है, डाउटफुल होता है, वो होता है। एसेंट्रिक इसका सही आंसर है। एरोगेंट वो होता है जो कि घमंडी होता है, जो व्यक्ति कंसिटेड होता है, घमंडी होता है। और सुपीरियर आप जानते हो, जो अपने आप को सुपीरियर समझे, आंसर आपका बी है। ओके फाइन, आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की, study of the interaction of people with their environment, यानी वो अध्ययन जिसमें एनवायरमेंट के साथ लोगों का इंटरेक्शन कैसे हो, पर्यावरण के साथ, उसको हम क्या बोलेंगे? इस प्रकार की स्टडी को पैथोलॉजी, जी नहीं, ये तो विकृति विज्ञान होता है। रेडियोलॉजी, जी नहीं, इसको बोलते हैं इकोलॉजी, यानी पारिस्थितिकी तंत्र। इसका सही आंसर ऑप्शन सी है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं अपन, the scientific study of skin diseases, this question has been asked five times. जी हाँ, पांच बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो साइंटिफिक जो स्टडी होती है स्किन डिजीज की, यानी स्किन संबंधित बीमारियों की जो साइंटिफिक स्टडी है उसको हम क्या बोलेंगे? एक्चुअल में उसको डर्मेटोलॉजी बोलते हैं। ठीक है, डर्मा एक वर्ड है, D E R M A, ये लेटिन वर्ड है, डर्मा लेटिन वर्ड है, लेटिन वर्ड, और इसका मतलब स्किन होता है। लेटिन में स्किन को डर्मा बोलते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर है डर्माटोलॉजी। एंड्रोलॉजी होता है जो सेक्सुअल, मेल सेक्सुअल प्रॉब्लम से रिलेटेड जो स्टडी होती है। एंजियोलॉजी अलग है, क्रोनोलॉजी टाइम से रिलेटेड है। ओके, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब आते हैं आपके synonyms, ठीक है। बिगुइल, बेगुइल का मतलब होता है एक्चुअल में धोखा। यस, ये धोखा है, आंसर इसका बी है। और इसको आप चीट भी कह सकते हैं, चीटिंग, और इसको आप डाइवर्ट भी कह सकते हैं, इसको आप डिस्ट्रैक्ट भी कह सकते हैं, ठीक है। चीटिंग हो गया, डाइवर्ट हो गया, डिस्ट्रैक्ट हो गया, और इसको आप एंचेंट भी कह सकते हैं, एंचेंट, ये इसके synonyms हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें, फ्रूगल। फ्रूगल वो होता है जो मितव्ययी होता है, जो कम पैसे खर्च करता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इकोनॉमिकल बोलेंगे। जी हाँ, इकोनॉमिकल इसका सही आंसर है। यूज तो विशाल होता है, एक्स्ट्रावेगेंट खर्चीला होता है, और सफिशिएंट होता है पर्याप्त। और इकोनॉमिकल को और क्या बोल सकते हैं आप, आप इसको माइजरली भी बोल सकते हैं, और आप इसको thrifty, T H R I F T Y, आप इसको थ्रिफ्टी भी बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें कंसीटेड। कंसीटेड वो होता है जो व्यक्ति घमंडी होता है। जी हाँ, तो फैक्चुअल तो तथ्यात्मक होता है, सर्कुलर हो नहीं सकता, शाही आपका शर्मिला हो गया, तो आंसर आपका डी। यस, इसको प्राउडी कहते हैं, प्राउड, प्राउडी नहीं प्राउड कहते हैं, और आप इसको वैन भी कह सकते हैं, V A I N, vain भी घमंडी होता है, ठीक है। और इसके अलावा वैन के अलावा आप इसको और क्या कह सकते हैं, वैन के अलावा इसके लिए एक वर्ड और होता है इगोइस्टिक, ठीक है, इगोइस्टिकल, इगोइस्टिकल भी आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। यस, आगे बात करते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की, zip your lip. Zip your lip, zip your lip idioms and phrases हैं। जिप योर लिप का मतलब क्या है कि अब कीप क्वाइट अबाउट समथिंग, किसी बारे में आप चुप रह रहे हैं, या not to think before speaking. इसका सही आंसर होगा option C, keep quiet about something, किसी बारे में बिल्कुल चुप रहना, किसी बारे में आप बिल्कुल चुप रहें। ओके फाइन, यस।